alo class nine हमारा first chapter number system चल रहा है और थरड लेक्चर है, सैकड लेक्चर माधा है कि रियल लंबर में इर्शनल लंबर क्या होते हैं और कैसे हम किसी भी रियल लंबर को नमर लाइन पर रिय परेजेंट कर सकते हैं आज का हमारा Topic is 도 overcoming ight the plus decimal expansion मैं दो टाइप के होते हैं तो यह rational number और irrational number अब rational number जो होता है उसकी decimal expansion किस टाइप की होती है और irrational number की decimal expansion किस टाइप की होती है यह सिखेंगे सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि decimal expansion होता क्या है स्पोस कर आपको कोई number given है 0.142857 अब इस number के अंदर जो ही point है इसको हम कहेंगे decimal वो इसके बाद यह number जहां तक भी गए हुए है इसको हम कहेंगे expansion तो यह decimal expansion इसकी अब decimal expansion दो टाइप की होती है या तो वो terminating होगी या फिर non-terminating होगी ठीक है और non-terminating अगर है तो उसमें भी दो टाइप है या तो वो repeating होगी या फिर non-repeating होगी तो सबसे बढ़ी जो rational number है उसके अदर दो टाइप की decimal expansion होती है सबसे बढ़ी होती है terminating या फिर दूसरी है non-terminating but repeating terminating आपकी इस टाइप की होगी जैसे यह जो decimal expansion लास्ट में 7 तक गई है उसके बद कोई भी number नहीं है तो यह आपकी क्या है terminating जैकिन अगर हम बात करें इसके अंदर non-terminating but repeating तो इसके अंदर यहां point के बाद 131313 and so on यह बार बार ऐसे repeat होता जा रहा है तो यह terminating तो नहीं है क्योंकि यह देखो आगे चलते हो गया लेकिन यहां पर यह repeat हो रहा है 1313 बार-बार repeat हो रहा है तो यह किस टाइप की non-terminating but repeating और इसका हम किस टाइप से लिख सकते है 10.13 और यह 13 के उपर बार बार कामर रहा होता है यह repeating block बना रहा है क्योंकि 13 ही repeat हो रहा है ठीक है अब second जो जीए वो है irrational number, irrational number में सिर्फ एक ही टाइप की decimal expansion होती है वो होती है non-terminating and non- repeating ठीक है जैसे यह example है 0.10 100 100 4 times 0 and so on तो यह non-terminating है क्योंकि एक अदम ही नहीं हो यह यह आपे चलता ही जा रहा है वो non-repeating भी है क्योंकि यह आपे कोई repeating block नहीं बना रहा है नंबर तो repeat हो रहे है बार-बार 1 के बाद फिर से 1 आघे फिर 1 आघे 0 भी बार बार आ रही है लेकिन एक repeating block नी बनना जैसे इसके अंदर बनना था 13 का ठीक है तो यह हमारा irrational number अब next शीजा है कि किसी भी number को हम PYQ की form में कैसे लिख चकते हैं for example आपको एक number given है 0.147 इसको अधर PYQ की form में लिखना हो तो simple है point के लिए one आगे कितने digit है उधर नहीं 0 जैसे इसके अंदर भी 10.17 के लिए point के लिए one आगे दो digit थी तो दो 0 ठीक है इस टाइप से हम लिख सकते हैं but यह तो थी शिर्वसिफ decimal expansion जब terminating था उसके लिए अगर हमारी decimal expansion non-terminating but repeating हो तो उसको हम PYQ की form में कैसे लिखेंगे वो देखते हैं एक example है example number 7 उसमें आपको number given है 0.3 और इसके उपर बार हो इस number को PYQ की form में लिखो तो क्या हम इसको ऐसे माल सकते हैं इस 0.3 के उपर बार इसका मतलब है 0.333 ऐसे एक repeat हो ठीक है तो हम इसको X माल लिखते है कि इसको X के equal माल जा X is equal to 0.3 bar तो यह भी X is equal to 0.3 bar तो यह भी X is equal to 0.3 bar यह होगा इसको माल की equation number 1 अब second step में हमको देखना है कि bar के निचे कितनी digit है अगर यह एक digit है तो हम बौत साइट 10 से multiply करेंगे और अगर इसका इंदर 2 digit होती तो बौत साइट हम 100 से multiply करते हैं तो जिफ एक ही digit है तो क्या करेंगे हम multiply multiply by 10 both sides तो यहाँ 10 से x की multiply और इधर भी 10 से 0.333 and 7 की multiply 10x का 10x और यह हो जाएगा 3. यह equation number 2 equation number 1 और 2 हमारे पास आचुगी अब करना कि next step जो equation number 2 है उसमें से minus करदा आप equation number 1 को हमेशा left hand side में से left hand side minus होगा और right side में से right side तो 10x में से 1x जाएगा is equal to इधर 3.333 इसमें से minus होगा आपका 0.333 10x में से 1x की तो 9x और इधर हो जाएगा यह only 3 9 multiply में उदर जाके 3 की divide में यह कितमा हो गया 1 by 3 तो x की value की है 1 by 3 और यह ही हमारा क्या है required answer यह हमारा required answer है कि हमने 0.3 बार को 1 by 3 की रूप में और pyq की form में दिखती है इक एक एक्जम्पल गोल करते हैं आपका एक्जम्पल नुबर 8 है 1.272 बार इसको pyq की form में दिखना है तो same step है सबसे हम पहले के सबसे पहले हम क्या करेंगे इसको x मालेंगे यानिके यह हमारा क्या है 1.27272727 and so on equation number 1 अब यहां पे बार गेंचे 2 digit है तो हम multiply किस से करेंगे बोग साइट 2 digit है तो 100 से multiply 100 both side तो यह क्या देगा 100 x is equal to 100 into 1.272727 and so on अब यहां पे 100 x is equal to 100 से जब उसकी multiply करेंगे तो यह बढ़ेगा 1.27272727 and so on जब यहां पे डो डिजिट थी थी ना तो जो यहां पे डिजिट है दो जीरो थी तो डो डिजिट इसकर फाजेंगे उसमें तो एक डिजिट थी 10 में तो एक तीन इधर आगे तो पॉइंट्स के बाद अब यह equation number 2 है 2 में से 1 को subtract करेंगे equation 2 में से subtract करेंगे equation 1 तो कित्मा है था 100 x minus x is equal to 127.2727 के पर बार minus 1.2727 and so on यह होगे आपकर 126 और यह होगे 99 x 99 multiply में तो इधर जाकर divide में 14 by 11 x की बादी इतने ही 14 by 11 यही हमारा क्या है answer तो इस तरह से हम किसी भी non terminating but repeating number गो हम t by t before में change कर सकते है यह फूर एक्जाम्पल लेते है अब के बार में तो इस तीन देजिट का नमबर लेंगे फूर एक्जाम्पल आपको 0.003 इसके उपर बार है इसको change करना है तो सबसे बहुत है इसको x माल लेंगे मतलब x हमारा किसके को लागया 0.003 003 003 and so on ठीक है अब यहां कितनी डिजिट है निच्चे repeating block बार के निच्चे तीन डिजिट है तो 1000 से multiply करेंगे multiply 1000 both side 1000 x is equal to 1000 into 0.003 003 and so on सभी बात है तो एक इतना है 1000 x is equal to अब यहां पर तीन 0 है तीन 0 से मुने डिट ले जाएंगे तो यहां पर तीन यह तीन आ गया जाएंगे 003 003 003 and so on यह क्या है यह आगे 0 का तो कोई मतलब नहीं तो है 3.003 003 and so on यह 1000 x तो यह आपका क्या है equation number 2 और यहां पर यह equation number 1 अब क्या करना है equation number 2 में से minus करना है equation number 1 को तो 1000 x minus x is equal to 3.003 003 and so on minus में 0.003 003 and so on तो यहां पर जाएंगे सिर्फर सिर्फ 3 और यह होड़े गा 999 x अब यह 999 जो है इदर multiply में तो इदर जाएंगे divide में cut करेंगे तो कितना है यह वन बाई 333 तो x की बाद यूगित में है यह 1 बाई 333 यह हमारा क्या है answer ठीक है तो इन steps से हम किसी भी non terminating orderability number को pyq define में change कर सकते हैं next जो एक topic है example number 10 यह है कि हमको question इस तरह सब्सक्राइब find the find a irrational number between 1 by 7 and 2 by 7 यह वो भी number गड़कर है आपको इन दोनों के बीच में एक irrational number ढूलना है ठीक है अब इसके लिए हम करेंगे कि हमको बता कि irrational number वो नमबर होते है जिनकी decimal expansion non-terminating and non-repeating हो तो हम क्या गरेंगे पहले 1 by 7 को solve करेंगे 1 by 7 को लिए हम solve करेंगे तो वो आएगा 0.142857 और इसके उपर बाहर यह repeat उता जाएगा और जब 2 by 7 को solve करेंगे तो simple है तो 1 by 7 को अगर 2 से multiply कर देंगे तो 2 by 7 हो जाएगा 5 7 14 और इसके उपर repeating block ठीक है तो यह आपके क्या है दो नमबर आगे इन दोनों नमबर के बीच में आपको एक irrational नमबर जोनना है तो simple है देखो 1 5 1 4 के बाद 1 5 आएगा यह जो नमबर है यह इन दोनों के बीच में ही तो है तो इस तरह से हम कितने नमबरs find कर रखते है infinite numbers यह चीज मैं पहले ही बता चुका हूँ कि दो नमबर के बीच में infinite, real number, infinite, rational और irrational number होते है तो अब आपको करना क्या है जो आपकी exercise 1.3 है यह आपका homework है exercise 1.3 आपको करने है और अगर आपको exercise 1.2 यह previous कोई भी lecture में कोई भी doubt हो आप पूच सकते है और फिलालब आपको करने है exercise 1.3 Thank you